लाभ होगा। इनफैक्ट पहले दोनों बदलावों से भी विद्यार्थियों को अब सिंप्लिसिटी, अब काफी सिंप्लीफाई विषय कर दिया गया है, पैटर्न को भी पहले से सिंप्लीफाई कर दिया गया है, उससे भी विद्यार्थियों को काफी लाभ होगा। और तीसरा जो अतिरिक्त विषय जो हम लोगों ने अभी पैटर्न जो चेंज के बारे में बताया, इसके संबंध में उत्तीर्णता का जो लॉजिक है, जो उत्तीर्णता की जो कार्रवाई जो बिहार बोर्ड द्वारा की जाएगी उसमें भी बदलाव किया गया है। इसमें बदलाव यह किया गया है कि यदि कोई विद्यार्थी ने पांच विषयों के अलावा यदि छठे अतिरिक्त विषय का चयन करता है और यदि वह प्रथम पांच विषय में से किसी भी एक विषय में यदि वह फेल कर जाता है तो उसको उसके छठे अतिरिक्त विषय के अंक से परिवर्तित कर दिया जाएगा, बशर्ते कि उसके उन पांच उत्तीर्ण विषयों में से एक हिंदी या अंग्रेजी अवश्य होगा। इसका तात्पर्य यह हुआ कि जो भी विद्यार्थी यदि एडिशनल सब्जेक्ट यदि लेते हैं और यदि वे दो लैंग्वेज पेपर्स और तीन ऑप्शनल पेपर्स, इन पांचों पेपर्स में से किसी भी एक विषय में यदि वह अनुत्तीर्ण होते हैं, यदि वह फेल करते हैं, तो उनका, और यदि वह एडिशनल विषय में यदि वह उत्तीर्ण होते हैं, पास करते हैं, तो उनका फेल का सब्जेक्ट उस एडिशनल सब्जेक्ट से रिप्लेस हो जाएगा और वह विद्यार्थी ओवरऑल पास माना जाएगा।
और एक और दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण सभी विद्यार्थियों का मन में एक बहुत बड़ा सवाल चल रहा है आखिर एग्जाम पैटर्न को लेकर, ऑब्जेक्टिव प्रश्न को लेकर कि आखिर इस बार कितना प्रतिशत ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा जाएगा, जिस तरीका से पिछले साल लिया गया था उसी अनुसार से लिया जाएगा। और साथ ही साथ आप लोग को ये आर्टिकल भी बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर आप लोग को बताया जा रहा है कि मैट्रिक इंटर की जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है वो घटा दिया गया है। तो आखिर क्या कुछ है मामला, अगर आपको भी ऐसा लग रहा है कि आखिर मैट्रिक इंटर की ऑब्जेक्टिव प्रश्न कितना इस बार पूछा जाएगा, तो वीडियो को कंटिन्यू लास्ट तक देखिएगा, पूरी डिटेल आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ लाइव प्रूफ के साथ। सबसे पहले यहाँ पर आप ये आर्टिकल जो दिया गया है जिसमें देख सकते हैं बताया कि मैट्रिक बाई इंटर की परीक्षा में घटेगी वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या। यानी आप लोग को कोरोना के कारण पिछले बार देखा जाए तो लगातार दो वर्षों से कोरोना के कारण स्टूडेंट को पढ़ाई बाधित हुआ था, जिसके कारण से ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की वैकल्पिक प्रश्नों दुगना कर दिया गया था। यानी अगर पचास ऑब्जेक्टिव प्रश्न को जवाब देना है तो उसमें आप लोग को सौ ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछा गया था, जिसमें महज पचास को ही जवाब देना था, दुगने विकल्प के साथ ऑब्जेक्टिव प्रश्न और सब्जेक्टिव पूछा गया था। अब इस बार भी सभी विद्यार्थियों का मन में सवाल है कि आखिर इस बार भी आप लोग को ऑब्जेक्टिव प्रश्न को संख्या आप लोग को दुगना रहेगा या आप लोग को ये आप लोग को जिस तरीका से पहले लिया जाता था एग्जाम उसी आधार से लिया जाएगा। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पष्ट रूप से आप लोग को बताया गया है कि मैट्रिक इंटर के इंटरमीडिएट यानी वर्ष दो हज़ार तेईस में जो भी विद्यार्थी वार्षिक परीक्षा में सम्मिलित होंगे उनकी प्रश्नों की वैकल्पिक संख्या आप लोग को घटेगी। हालांकि आप लोग को ये आर्टिकल दिया गया है जो आप लोग को खगड़िया में ही खाली आप लोग को सिर्फ आप लोग को दैनिक भास्कर में आप लोग को ये छापा था। अब यहाँ पर आपको मैं बता देना चाहता हूँ कि जो भी विद्यार्थी इस बार ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को लेकर मन में सवाल चल रहा है, उन सभी विद्यार्थियों को बता देना चाहता हूँ कि बिहार बोर्ड के द्वारा अभी तक कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं किया है कि ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की संख्या घटेगी। लेकिन आप लोग को बिहार बोर्ड जैसा ही किसी प्रकार के भी आप लोग को देखा जाए तो बदलाव करता है तो सबसे पहले आनंद किशोर के द्वारा नोटिफिकेशन को बताया जाता है। जैसे कि पिछले आप लोग को वीडियो में बताया हूँ आगे आपको कि वैकल्पिक प्रश्नों की संख्या जो आप लोग को वैकल्पिक विषय विषयों की संख्या जो बताया गया था उसमें चेंज किया था, तो खुद आनंद किशोर आकर आप लोग को बताए थे। और एक और लाइव प्रूफ के आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इस बार जो आप सेंटर परीक्षा मैट्रिक इंटर के दिए होंगे उन सेंटर परीक्षा में देखे होंगे कि आपको जो ऑब्जेक्टिव प्रश्नों की संख्या इस बार पूछा गया है उसमें दुगने विकल्प के साथ आप लोग को ऑब्जेक्टिव पूछा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं इंटर के आप लोग को भौतिक शास्त्र यानी फिजिक्स का जो प्रश्न आप लोग को पूछा गया था उसमें सत्तर ऑब्जेक्टिव पूछा गया था, जिसमें महज पैंतीस ऑब्जेक्टिव का ही आप लोग को जवाब देना था। तो इस तरीका से सभी विद्यार्थियों को देखा जाए तो जिस तरीका से आपका जो प्रश्न आप लोग को पूछा जा रहा है एग्जाम पैटर्न में कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। और मैं आप लोग को यहाँ पर एक्सपीरियंस के आधार से आप लोगों को बता रहा हूँ कि जिस तरीका से जिस पैटर्न के आधार से आपका सेंटर परीक्षा का आयोजन किया जाता है उसी पैटर्न के आधार से आपका फाइनल परीक्षा का भी आप लोग को आयोजन किया जाता है। यानी कहने का ये मतलब हुआ कि जिस तरीका से आपका सेंटर परीक्षा में ऑब्जेक्टिव प्रश्न आया था दुगने विकल्प के साथ, उसी तरीका से आपका फाइनल परीक्षा में भी आपको आने वाला है। तो आप घबराने की आपको आवश्यकता नहीं है। जिस तरीका से इस बार सेंटर परीक्षा आप लोग को लिया गया उसी पैटर्न पर आप लोग को लिया जाएगा और दुगने विकल्प के साथ मैट्रिक इंटर दोनों में आप लोग को ऑब्जेक्टिव प्रश्न और सब्जेक्टिव आप लोग को पूछा जाएगा। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा आप लोगों को जरूर कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही साथ बिहार बोर्ड से हर छोटी बड़ी न्यूज इस चैनल पर सबसे पहले लाइव प्रूफ के साथ आप लोग को दिया जाता है और एग्जाम की तैयारी भी करवाई जाती है। तो अगर एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।